So hey guys, this is Sandeep here and you are watching Chromatech YouTube channel. तो यार यहाँ पे आज हम रिव्यू करेंगे MIUI की mi novo रोम का, जो कि एक कस्टम रोम मिल जाती है हमें, जैसे xiaomi eu रोम मिलती है। तो उस टाइप से आपको ये MIUI 12 के ऊपर बेस्ड एक कस्टम रोम मिल जाती है। काफी सारे फीचर्स आपको इस रोम के अंदर देखने को मिलते हैं, जिसके बारे में हम यहाँ पे इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं और परफॉर्मेंस वगैरह तो हम यहाँ पे चेक जरूर से करने वाले हैं। सो, आप वीडियो को फुल एंड तक जरूर से वॉच करना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑल पे करना और वीडियो को भी लाइक जरूर से यहाँ पे कर देना। तो यार हम यहाँ पे वीडियो को भी स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैंने ओपन कर रखा है अपडेटर, तो यहाँ पे आप अपडेटर देख सकते हो, आपको कुछ जो है थ्री डी टाइप अपडेटर देखने को मिलता है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, इस टाइप से आपको थ्री डी ये जो है अपडेटर देखने को मिलता है। यहाँ पे हालांकि एक अपडेट पुश हो रखा है 20.8.27, जो कि लेटेस्ट बीटा तो नहीं है, बट ये जो रोम आपको पेड देखने को मिलती है, जैसे आज अपडेट इसका रिलीज हुआ है तो उसके दो वीक बाद वही अपडेट आपको फ्री में देखने को मिल जाता है। तो इस टाइप से ये कुछ आपको रोम मिलती है mi novo, और आप इसको जो है इस टाइप से इंस्टॉल कर सकते हो। आपको जो लेटेस्ट बीटा की अपडेट है, कोई भी आप डिवाइस नेम चेक कर सकते हो, मैं नीचे वेबसाइट का लिंक दे देता हूँ, तो वहां से जाके आप कोई भी अपडेट अपने डिवाइस के अकॉर्डिंगली डाउनलोड कर सकते हो। और ऑल स्पेक्स के अंदर मैं आपको चेक करवा दूं तो आपको इंटरफेस कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। यहाँ पे जो MIUI का वर्जन मैंने इंस्टॉल किया है वो आपको 20.8.27 देखने को मिलता है। एंड जो एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल है वो बिल्कुल लेटेस्ट सितंबर का यहाँ पे प्रोवाइडेड है। नेक्स्ट जो कर्नल है वो पर्फ माइनस का यहाँ पे दिया है, तो ये भी यहाँ पे काफी अच्छी बात है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं SIM card and mobile network के अंदर आपका जो वाईफाई कॉलिंग और वीडियो कॉलिंग है वो दोनों काफी अच्छे से वर्किंग है। कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर Mi share, cast, printing, portable hotspot वगैरह के काफी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। लॉक स्क्रीन के ऊपर चलते हैं तो लॉक स्क्रीन के ऊपर भी आपको सेम इंटरफेस देखने को मिलता है, लाइक आपको xiaomi eu के ऊपर जो देखने को मिलता है, बट कुछ एडिशनल फीचर्स है जो आपको उसके अंदर नहीं मिलते। जैसे डिस्प्ले के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आपको कलर स्कीम का इंटरफेस अपडेटेड देखने को मिलता है, बाकी सब कुछ आपका वर्किंग है। डार्क मोड के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे आपको जो है दो ऑप्शंस मिलते हैं, आपको सब कुछ यहाँ पे न्यू देखने को मिलता है। आपको ग्लोबल डार्क मोड का ऑप्शन मिलता है, शेड्यूल का ऑप्शन मिलता है, इंडिविजुअल ऐप्स का जो है ऑप्शन मिल जाता है। सो आप इस टाइप से आपको जो है ये काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड एक रोम मिल जाती है। यहाँ पे कोई भी लैग यूआई के अंदर मुझे नहीं फेस करना पड़ा। और यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है use Mi LAN pro font, अगर आप नहीं यूज करना चाहते तो आपका रोबोटो डिफॉल्ट फॉन्ट यहाँ पे सेट हो जाएगा। बट जो text size and font weight है उसके अंदर भी आप जो है दोनों देख सकते हो, काफी अच्छे से working text size and font weight दोनों देखने को मिल जाते हैं और वर्क भी दोनों काफी अच्छे से करते हैं।
Control center and status bar की बात करते हैं। यहाँ पे न्यू जो है कंट्रोल सेंटर है वो आपको देखने को मिल जाता है। उसका जो व्यू है आप इसको भी चेंज कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे view of the control center पे डिसेबल करोगे इसको तो आपको कुछ व्यू इस टाइप से देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ऊपर व्हाइट शेडो देखने को मिलती है और मोबाइल डेटा यहाँ आ जाता है। अगर आप इसको इनेबल करते हो तो आपका कुछ इस टाइप से ये जो देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो ऊपर आपका जो है मोबाइल डेटा आ चुका है और वो जो व्हाइट आपको एक शेडेड कॉलम देखने को मिलता था वो यहाँ से गायब हो चुका है। तो इस टाइप से ये देखने को मिलता है। शो ऑन लॉक स्क्रीन का ऑप्शन है, स्मार्ट होम का ऑप्शन है, एक्शन बटन मोबाइल डेटा का ऑप्शन है। यहाँ पे नेटवर्क टाइप या मोबाइल नेटवर्क सेट कर सकते हो। ये आपका कैसे वर्क करता है मैं चेक करवा देता हूँ। जैसे ही मोबाइल डेटा के ऊपर क्लिक करोगे तो मैंने यहाँ पे नेटवर्क टाइप सेट कर रखा, तो यहाँ से आप डायरेक्टली इसके ऊपर नेटवर्क टाइप को सिलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं जो आप दूसरी सेटिंग इसके ऊपर कर सकते हो वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। नेक्स्ट हमारी है मोबाइल नेटवर्क की, तो आप उसको भी चेंज कर सकते हो। मैं जैसे ही लॉन्ग प्रेस करता हूं तो आप देख सकते हो इस टाइप से आपको ये देखने को मिल जाता है। सो काफी अच्छे से फीचर्स आपको इस रोम के अंदर मिल जाते हैं। स्विच ग्रिड का ऑप्शन है जिसके अंदर जो है MIUI 11 का अगर आप यूज करते हो स्टेटस बार तो वहां पे नंबर ऑफ कॉलम्स आपके चेंज हो जाएंगे, थोड़े एक्स्ट्रा आ जाएंगे। कलर नोटिफिकेशन आइकन्स मिल जाते हैं, शो कनेक्शन स्पीड और सब कुछ आपको देखने को मिलता है। हाइड ग्राफिकल इंडिकेटर भी मिल जाता है, उसके थ्रू आप सिर्फ परसेंटेज को शो कर सकते हो। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो कि xiaomi eu के अंदर प्रोवाइडेड हैं और प्रोफाइल पिक्चर्स वगैरह के सभी आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। चार्जिंग कनेक्शन साउंड का ऑप्शन है एंड एडिशनल सेटिंग के अंदर आपको वही ऑप्शंस मिलते हैं, तो वहां पे कुछ भी चेंज नहीं हुआ। नोटिफिकेशन की बात करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन कुछ इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलता है। होम स्क्रीन के ऊपर कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं और आप देख सकते हो यूज मी स्पेस का ऑप्शन है, number of column in folder का ऑप्शन है, उसको भी आप चेंज कर सकते हो। आइकन साइज एंड जो ऐप ड्रॉर का ऑप्शन मिल जाता है, तो होम स्क्रीन सर्च बार भी आपको दिया है तो उसको भी आप इनेबल कर सकते हो। वॉलपेपर के अंदर आपको जो है सभी वॉलपेपर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे जो है सैटर्न, अर्थ और जो रेड प्लेनेट है वो दोनों तीनों आपको वॉलपेपर मिल जाते हैं, तो आप इनको भी जो है अप्लाई कर सकते हो। थीम्स की बात करें तो थीम आपको दो ही मिलते हैं, क्लासिक एंड लिमिटलेस, तो आप यहाँ से कोई भी और थीम डाउनलोड कर सकते हो। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट दोनों काफी अच्छे से वर्किंग है, उसके अंदर कोई भी इशू नहीं आएगा। बैटरी की बात करते हैं, बैटरी आपको काफी अच्छी मिल जाती है। बैटरी अगर आप नॉर्मल यूजर हो तो आपको 8 आवर्स तो डेफिनेटली यहाँ पे मिलने वाला है इस रोम के साथ। और मैं आपको कुछ और यहाँ पे ट्रिक बताने वाला हूँ जिसके कारण आप अपने फ़ोन की जो है परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हो, तो उसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर से वॉच करते रहना। तो यहाँ पे बाकी फीचर्स आपको सब कुछ लेटेस्ट अपडेटेड देखने को मिलते हैं, कोई भी आपको फीचर मिसिंग नहीं है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। लाइट मोड, गेम टर्बो आपको ओल्ड मिलता है जिसके अंदर वॉइस चेंजर आपका नहीं प्रेजेंट है। फ्लोटिंग विंडो काफी अच्छे से वर्किंग है, सभी मोड्स यहाँ पे काफी अच्छे से वर्क करते हैं। कैमरा की यहाँ पे बात करते हैं तो आपको MIUI 12 का लेटेस्ट अपडेटेड कैमरा मिलता है जिसके अंदर सभी मोड्स वर्किंग है। आपको एक एडिशनल ऑप्शन मिलता है वो है लॉन्ग एक्सपोजर का, सो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, आपको लॉन्ग एक्सपोजर का जो ऑप्शन इसके अंदर देखने को मिलता है। अगर आप जो है एंजॉय करना चाहते हो तो इस मोड को जरूर से डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। काफी अच्छी अच्छी आप पिक्चर्स इस मोड के थ्रू ले सकते हो। वीडियो के अंदर फोर के थर्टी एफ पी एस का ऑप्शन है जो कि काफी अच्छे से वर्किंग है। यहाँ पे कैमरा के अंदर सच एज कोई इशू नहीं है। और बात करते हैं यहाँ पे जी कैम 7.4 की, तो वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। वो आपका काफी अच्छे से वर्किंग है। वीडियो मोड वगैरह आप फोर के थर्टी एफ पी एस पे रिकॉर्ड कर सकते हो। सो इसके अंदर भी कोई इशू नहीं है। एंड स्लो मोशन आप वन बाई फोर एक्स के ऊपर रिकॉर्ड कर सकते हो, वो भी आपको यहाँ पे कोई इशू नहीं आने वाला। जैसे वन बाई एट एक्स के ऊपर क्लिक करोगे तो ये Redmi के Note 7 Pro डिवाइस के अंदर कोई भी ऐसा जी कैम नहीं है जो ये सपोर्ट करता हो। सो गाइस अब यहाँ पे बात करते हैं कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स की। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये रोम आपको प्री रूटेड देखने को मिलती है, आपको रूट करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपको प्री रूटेड रोम मिलती है जिसके अंदर सीटीएस प्रोफाइल और बेसिक इंटेग्रिटी दोनों फॉल्स आते हैं। तो जैसे ही आप मैजिक हाइड इनेबल करोगे तो आपका जो है ये दोनों ट्रू हो जाएंगे, जैसा मैंने यहाँ पे इनेबल कर रखा है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं डिवाइस के सर्टिफिकेशन की। तो वहां पे आपका डिवाइस आपको नॉट सर्टिफाइड देखने को मिलेगा। जैसे ही आप मैजिस्क हाइड इनेबल करोगे उसके बाद आपको जो है क्लियर डेटा कर देना है प्ले स्टोर का, और कुछ टाइम के बाद अगर आप चेक करोगे तो आपका डिवाइस यहाँ पे सर्टिफाइड हो जाएगा। नाउ नाउ वन थिंग जो यहाँ पे आपको मिसिंग मिलती है वो है आपका L1। यहाँ पे आपको सिक्योरिटी लेवल L3 देखने को मिलता है जो कि एक डाउनग्रेड है इस रोम का, तो आपको इसके साथ यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। परफॉर्मेंस की यहाँ पे बात करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको एन टू टू का स्कोर यहाँ पे चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे 2 लाख से अबव का आपको स्कोर देखने को मिलता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो काफी अच्छा स्कोर है Redmi के Note 7 Pro डिवाइस के लिए, और ये डिवाइस रूटेड है तो आपको कुछ फ्लक्चुएशंस देखने को मिल सकती है इसके अंदर। और CPU and GPU score भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं सीपीयू थ्रोटलिंग की। यहाँ पे आपको एक डेडिकेटेड परफॉर्मेंस मोड का ऑप्शन मिल जाए। अगर आप इसके थ्रू कुछ यहाँ पे टास्क करोगे तो आपका परफॉर्मेंस जो है डेफिनेटली यहाँ पे इंक्रीज होने वाला। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, ये टॉगल मिलता है परफॉर्मेंस मोड का। जैसे ही इनेबल करोगे तो आपको कुछ डिफरेंस देखने को मिलेगा। मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ। मैंने सीपीयू थ्रोटलिंग ऐप के थ्रू जो है दोनों का ग्राफ यहाँ पे जो है आप देख सकते हो रिकॉर्ड किया है। आपको ये विदाउट परफॉर्मेंस मोड वाला यहाँ पे ग्राफ कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। एंड उसके बाद यहाँ पे जो है परफॉर्मेंस के साथ अगर चेक करें तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप परफॉर्मेंस मोड के साथ वाला जो है ग्राफ देख सकते हो। इसके अंदर थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा अगर आप इसको कंपेयर करते हो दूसरे ग्राफ के साथ जिसके जो विदाउट जो है नॉन परफॉर्मेंस वाला था, तो आप इसके साथ जो है इसका कंपैरिजन कर सकते हो। काफी अच्छा आपको रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा अगर आप इनेबल करते हो परफॉर्मेंस मोड।
तो अब यहाँ पे बात करते हैं इसके जो है स्मूथनेस की। रोम काफी स्मूथ है, काफी स्टेबल है, कोई इशू नहीं आएगा। अगर आप सुपर वॉलपेपर यूज नहीं करोगे तो आपको काफी अच्छा यहाँ पे यूआई का रिस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा, कोई भी आपको इशू नहीं आने वाला इस रोम के साथ। तो ये आप काफी अच्छा सा एज ए डेली ड्राइवर इसको जो है यूज कर सकते हो, कोई इशू नहीं आएगा। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, कहीं भी लैग वगैरह मुझे यहाँ पे फेस नहीं करना पड़ा। आप देख सकते हो काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड आपको यूआई देखने को मिलती है। और जो रैम मैनेजमेंट है उसके अंदर समटाइम्स आपको जो है डिफरेंस देखने को मिल जाता है, समटाइम्स आपका वन जीबी से अबव भी यहाँ पे रह जाता है और समटाइम्स आपका वन जीबी से जो है बिलो आ जाता है। सो ये आपको फ्लक्चुएशंस रैम मैनेजमेंट के अंदर देखने को मिल जाती है। यहाँ पे गैलरी भी आपको बिल्कुल लेटेस्ट अपडेटेड मिलती है, जिसके अंदर मोड्स आपको सभी मिलते हैं। स्काई वाले आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, मैं आपको चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो काफी अच्छे से आपको जो है ये जो मोड्स यहाँ पे इसके अंदर वर्किंग देखने को मिल जाते हैं और आप यहाँ पे और भी डाउनलोड कर सकते हो। मैंने जस्ट इतना ही डाउनलोड किया, आप यहाँ पे जो है डाउनलोड भी कर सकते हो और डायनेमिक भी आपकी काफी अच्छे से वर्किंग है। तो गाइस अब आप इस रोम को फ्लैश कैसे करोगे, तो सबसे पहले आपको वाइप के अंदर आना है, Dalvik cache, system vendor data, product cost और मेटा डेटा यहाँ पे वाइप कर देना है। उसके बाद आपको रोम की फाइल को फ्लैश करना है और रीबूट करना है डिवाइस को, तो आपका जो है सक्सेसफुली यहाँ पे minovo जो है इंस्टॉल हो जाएगा। अगर आपको कोई इशू आता है तो नीचे कमेंट कर सकते हो, Telegram में ज्वाइन हो सकते हो। सो गाइज इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना यार, और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑल पे करना मत भूलना। तो मैं मिलता हूं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय।